सैमसंग का ए बारह फ़ोन है, जिसके अंदर ग्राफिक्स और बैकलाइट का प्रॉब्लम है। इसके अंदर ग्राफिक्स नहीं बन रहा है। अगर ग्राफिक्स नहीं बनेगा तो बैकलाइट पे भी कुछ नहीं शो होगा। तो एक बार मैं चार्जिंग में कनेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, मैंने केबल लगा दिया। अभी चार्जिंग में एम्पियर 1.8 ले रहा है, फिर भी डिस्प्ले पे कुछ शो नहीं कर रहा है, डिस्प्ले ब्लैंक ही आ रहा है। इस फ़ोन में किसी और टेक्नीशियन ने काम किया किया हुआ है। बैकलाइट पे आईसी चेंज किया हुआ है, कॉइल चेंज किया हुआ है, फिर भी ये फ़ोन के अंदर बैकलाइट का इश्यू है और ग्राफिक्स भी नहीं बन रहा है। तो एक बार हम क्या करते हैं, पहले हम चेक कर लेते हैं कि क्या कोई शॉर्टिंग है कि नहीं। ये मैंने ऑलरेडी फ़ोन को ओपन कर लिया है। लाइट सेक्शन में शॉर्टिंग है कि नहीं वो हम पहले मल्टीमीटर से चेक कर लेंगे, उसके बाद में हम देखेंगे। चलिए हम चेक कर लेते हैं कि क्या कोई लाइन शॉर्टिंग या ओपन तो नहीं है। यहाँ पे तो ओके लाइन है, मतलब कैपेसिटर ओके है। ज़्यादातर ये कैपेसिटर ही शॉर्ट निकलता है जब बैकलाइट का इश्यू होता है। तो ये फ़ोन में उल्टा, ये फ़ोन में ग्राफिक्स ही नहीं बन रहा है। ये डायोड भी ओके है, मतलब लाइट सेक्शन में कहीं पे भी शॉर्टिंग नहीं है और कोई लाइन भी ओपन नहीं दिखा रहा है। एक बार हम कनेक्टर पे चेक करेंगे रीडिंग कि क्या वहाँ पे कोई लाइन और या ओपन, कोई लाइन शॉर्ट या ओपन तो नहीं हो गई है। मीपी और डाटा लाइन, डाटा की लाइनें चेक करेंगे।
कनेक्टर की नीचे की साइड पे भी तो ओके है। यहाँ पे चार पिनों पे रीडिंग चेक करना होता है। दूसरी कनेक्टर पे भी रीडिंग सही आ रहा है पिन पे, तीसरी पिन पे भी रीडिंग ओके है। ये देखो चौथी पिन पे रीडिंग आना चाहिए साढ़े तीन सौ के आसपास में, वो रीडिंग नहीं आ रहा है। ये वाली पिन पे रीडिंग नहीं आ रहा है। चौथी जो पिन होती है यहाँ पे रीडिंग नहीं हो नहीं आ रहा है। ये लाइन सीपीयू से डाटा प्लस की लाइन है, शायद वो लाइन पे रीडिंग जो आना चाहिए साढ़े तीन सौ के आसपास में, वो रीडिंग नहीं आ रहा है। ये वाली लाइन ओपन हो गई है जो डायरेक्ट सीपीयू से आती है ये लाइन। एक बार बीप मैप में चेक कर लेते हैं। ये ऊपर से चौथे नंबर की पिन है, आप देख सकते हो। डाटा पॉजिटिव की लाइन है। ये लाइन पे रीडिंग आना चाहिए, वो रीडिंग नहीं आ रहा है। इसकी वजह से ये ग्राफिक्स फ़ोन में नहीं बन रहा है और इसकी इसकी वजह से ही फ़ोन में लाइट नहीं दिखाई दे रही है, डिस्प्ले पे कुछ शो नहीं कर रहा है, ये आप देख सकते हो। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें सीपीयू को रिबॉल करना पड़ेगा और रिबॉल करके हम देखेंगे कि क्या वहाँ पे रीडिंग आता है रिबॉल करने के बाद। तो चलिए सीपीयू को रिबॉल कर लेते हैं। सबसे पहले हम फ्लक्स को अप्लाई कर देंगे आईसी की चारों ओर, और हॉट गन मैं यूज कर रहा हूँ टी डब्ल्यू इकसठ और एयर मैंने रखा है सेवेंटी और हीट मैं रखूँगा तीन सौ पचास के आसपास में और सत्तर एयर रखेंगे। नोजल को ऐसे आईसी को चारों ओर घुमाना है।
उसके बाद में जब आईसी के नीचे बोल्ट मेल्ट हो जाए तो आईसी को उठा लेंगे, प्रोसेसर को, सीपीयू को। ये देखो हमने सीपीयू को रिमूव कर लिया है। अब अब हम नीचे का जो बोल्ट है वो ग्लू है, वहाँ पे हम ग्लू को क्लीन करेंगे। जब आप सीपीयू को रिमूव कर लेते हैं उसके बाद में जो ग्लू नीचे मदरबोर्ड का ग्लू साफ करते हो तो आयन की हीट थोड़ी ज़्यादा रखने की। अभी मैंने आयन की हीट रखी है 425 के आसपास में। और जब सीपीयू क्लीन करे तो वहाँ पे हीट उसकी कम रखने की, तकरीबन 330 के आसपास में। अब ये मदरबोर्ड का ग्लू साफ कर रहे हैं तो अभी 425 के आसपास में हीट सही है, क्योंकि जब आप कम रखोगे मदरबोर्ड पे, जब क्लीन करोगे ग्लू तो अच्छी तरह से क्लीन नहीं होता है, टाइम लग जाता है। ये हमारा ग्लू साफ क्लीन हो गया है। अब हम डीसोल्डर वायर से क्लीन करेंगे।
इनको ऐसे आयरन को ऐसे हल्के हाथों से चारों ओर घुमाना है और नीचे का जो पेट है वो अच्छी तरह से क्लीन हो जाए। अच्छी तरह से ये मदरबोर्ड का मदरबोर्ड क्लीन हो चुका है। अब हम सीपीयू क्लीन करेंगे। सीपीयू के ऊपर जो ग्लू है वो हम क्लीन करेंगे। अभी यहाँ पे सीपीयू जब क्लीन करते हो तो आयरन की हीट है वो थोड़ी कम रखने की, तो उससे क्या है सीपीयू डैमेज नहीं होता है। अगर आप ज़्यादा हीट रख दोगे आयरन की तो सीपीयू डैमेज होने का ख़तरा होता है। तो जब सीपीयू सीपीयू का ग्लू क्लीन करो तो हमेशा आयरन की हीट कम ही रखने की। अभी मैंने 325 के आसपास में इसकी हीट रखी है और ऐसे हल्के हाथों से ग्लू को रिमूव करना है, जैसे कि मैं अभी ये कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। क्योंकि जब ये सिंगल लेयर का जो सीपीयू होता है तो उसको बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन करना होता है, क्योंकि जो ज़्यादातर वो सीपीयू क्लीन करने के दौरान शॉर्ट हो जाता है, तो वो भी ध्यान में रखने का। डबल लेयर का जो सीपीयू होता है वो उसका जो अंदर का प्रिंट रहता है वो बहुत ही हार्ड रहता है, तो वो इतनी जल्दी से डैमेज नहीं हो जाता है। और ये जो सिंगल लेयर का है उस वो बहुत ही जल्दी नीचे का जो लेयर है वो आपस में जुड़ जाता है, तो वो ध्यान वो भी ध्यान में रखने का। और जब क्लीन करो तो अच्छे हल्के हाथों से आयरन को घुमाने का। जब डी सोल्डर वायर भी घुमाओ तो वो भी हल्के हाथों से घुमाने का। तो क्या कि नीचे की जो प्रिंट है वो शॉर्ट नहीं हुए। अभी ये हमारा ऑलमोस्ट सीपीयू क्लीन हो चुका है। शायद एक दो जगह पे थोड़ा प्रिंट उखड़ा है, वो हम क्या करेंगे, यूवी मास्क लगा देंगे, यूवी ग्लू लगा देंगे वहाँ पे। तो आपस में जब रिवॉल्व करे तो आपस में जो बॉल होते हैं वो जुड़ ना जाए। वैसे सीपीयू डैमेज नहीं हुआ है, थोड़ा हल्का सा प्रिंट निकला हुआ है एक दो जगह पे। यूवी ग्लू, यूवी लाइट से हम ग्लू को ड्राई कर लेंगे। अब हम सीपीयू को रिवॉल्व कर लेंगे।
सीपीयू रिबॉल करने में हम हीट रखेंगे 290 और एयर रखेंगे अस्सी, एटी एयर रखेंगे। ये हमने सीपीयू को रिबॉल कर लिया है। अब हम सीपीयू को इंस्टॉल करेंगे।
सीपीयू इंस्टॉल करने के लिए हम रोशन फ्लक्स को अप्लाई करेंगे। रोशन फ्लक्स इसलिए मैं आईसी के सीपीयू के नीचे लगाता हूँ। अगर मैं डायरेक्ट फ्लक्स लगा देता हूँ तो क्या होता है, कई कई बार वो आईसी अपनी जगह से हट जाती है फ्लक्स की वजह से। तो अगर रोशन फ्लक्स लगाते हो तो उससे क्या है, आईसी अपनी जगह पे ही रहेगी और अच्छी तरह से बैठ जाएगी आईसी। सीपीयू लगाने के लिए मैं हीट रखूँगा 345 और एयर सत्तर सेवेंटी। हमने सीपीयू लगा दिया है। एक बार हम जीआर रीडिंग चेक कर लेंगे वो चार नंबर की पिन पे। पहले वो रीडिंग नहीं आ रहा था, अब सीपीयू रिबॉल करने के बाद वहाँ पे रीडिंग आता है कि नहीं वो हम देख लेंगे। यहाँ पे कैपेसिटर आपस में जुड़ गए थे तो उसको मैं अलग कर लेता हूँ। मल्टीमीटर को बजर रेंज में सेट करके हम वहाँ पे रीडिंग चेक करेंगे चार नंबर की पिन पे।
ये देखो यहाँ पे रीडिंग आ गया, जो इससे पहले वो रीडिंग नहीं आ रहा था, अभी ये रीडिंग आ गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो फ़ोन के अंदर जो ग्राफिक्स का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो गया होगा। नंबर वन पे देखो, नंबर टू, नंबर थ्री और नंबर चार, ये देखो आ गया तीन सौ इकसठ रीडिंग आ गया। एक बार क्या करते हैं, हम डिस्प्ले कनेक्ट करके देखते हैं कि क्या डिस्प्ले डिस्प्ले पे कुछ शो हो रहा है कि नहीं, हम देखेंगे। फ़ोन को चार्जिंग में लगा के देखेंगे। ये देखो डिस्प्ले पे चार्जिंग का लोगो दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा ये फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching video.